आपके पास realme gt 6 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप photo videos hide and hide कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। तो photo videos hide and hide के लिए आप यहाँ पे जाएंगे गैलरी पे। गैलरी पे जाने के बाद यहाँ पे कोई भी फ़ोटो को हाइड करना है, आप थ्री डॉट पे जाएंगे, सेट एज प्राइवेट पे क्लिक करेंगे, ये प्राइवेट हो चुकी है। या फिर आप यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेट एज प्राइवेट का ऑप्शन आएगा, यहाँ से भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो ये हाइड हो गई है फ़ोटो। बाकी आप इस पे जाओगे ना एल्बम पे, प्राइवेट पे क्लिक करोगे, अपने फ़ोन में ऐप लॉक एंटर करोगे या फिर आपने प्राइवेसी पासवर्ड का भी सेट किया हुआ है तो ये रे हिडन फ़ोटोज़ ऐसे देख सकते हैं आप। और वापस से आपको स्क्रीन पे डालना है गैलरी में, तो सेट एज पब्लिक कर लेंगे, डिफ़ॉल्ट कर लेंगे, सॉरी। तो मैंने पहले ऐप लॉक एंटर सेट किया हुआ है इसलिए मैंने डायरेक्टली एंटर कर दिया है, वरना आपको सेट करने का ऑप्शन आएगा फर्स्ट टाइम करेंगे तो। डिफ़ॉल्ट करके वापस से आपको एंटर करना है, ये आपकी गैलरी में चला जाएगा। ठीक है, एक फ़ोटो रह गई ना, तो देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोटो आपकी आ चुकी है गैलरी में वापस। और बाकी आप यहाँ पे सेटिंग पे जाओगे ना, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो सेफ प्राइवेट सेफ का एक ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर लेंगे, लॉक एंटर करेंगे तो यहाँ पे आपको इमेज वीडियो हाइड करने का ऑप्शन मिलेगा, ऑडियो, डॉक्यूमेंट, अदर फाइल, ऐसे हाइड करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आप इनमें से भी कुछ भी हाइड कर सकते हैं। प्लस पे जाके कुछ भी आपने ऑडियो रखा है, सेट एज प्राइवेट कर लिया, ऐसे करके प्राइवेट कर सकते हैं। एक आइटम यहाँ पे प्राइवेट है, एक आइटम यहाँ पे। तो इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे अगर कभी आपने ऐप लॉक वगैरह यूज़ नहीं किया है तो पहले ऐप लॉक कर यूज़ कर लेंगे ताकि आप ये जो लॉक है वो उसको यूज़ कर सकें। ठीक है, तो प्राइवेट सेफ की सेटिंग आप इस टाइप से कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।